एक समय की बात है, एक रहस्यमय जंगल में जहां प्रेम और जादू की कहानिया हर ओर घूम रही थी, वहाँ एक छोटा सा गाव था, जिसमें एक छोटा सा लड़का नाम सागर रहता था, सागर एक समय के बाद हासी खुशी और दिल्चस्प बातों के लिए जाना जाता था, एक दिन सागर जंगल में घूमने गया, वहाँ वह एक खूपसूरत लड़की सांची से मिला, सागर का दिल उसकी सुंदर्ता के सामने दुगुना हो गया, सांची मुस्काते हुए, सागर हंसते हुए सागर और साची एक दूसरे के साथ वक्त बिताने लगे और उनकी मिलन भरी बातों के दौरान वह एक दूसरे के करीब आ गए एक दिन जब सागर और साची एक दूसरे के साथ गुजर रहे थे तब ही जाडियों में आवाज आई एक जलील राक्षस उनके सामने आया, जिसकी आखों में दुश्मनी की किरने थी राक्षस चिलाई हाँ हाँ युवा प्रेमियों, तुम्हारा प्यार शक्तिशाली हो सकता है, लेकिन यह मेरे जादू के सामने कुछ भी नहीं है सागर ने साची को आगे धकेला, उसका दिल डगमगाया तुम हमसे क्या चाहते हो राक्षस? राक्षस के होटों पर एक भयानक मुस्कान फैली मैं तुम्हारा प्यार तोड़ना चाहता हूँ, ताकि मैं उसे अपने पैरों में रौन सकूँ राक्षस ने अपनी चड़ी लहराई, जिससे सागर और साची अंधेरे में गिर गए वे खारा में भंसे, उनका प्यार उदासी से घिरा था साची ने सागर के हाथों को पकड़ा, उसकी आवाज धर्थरा रही थी सागर, हमें उम्मीद नहीं चोड़नी चाहिए हमारा प्यार किसी भी शाब से शक्तिशाली है सागर ने सर जुकाया, उसका निर्धारन नया हो गया मिलकर साची, हम कुछ भी कर सकते हैं वह उतार चड़ाव करते हुए, सागर और साची की आवाज अपने कानों में गूंजने लगी हर बार वह अपनी शक्ति को पुनह प्राप्त कर रहे थे अंत में वे खारा के दिल में पहुँचे, जहां राक्षस इंतजार कर रहा था लेकिन सागर और साची उंचे थे, आगे जो कुछ भी चुनौतियाओं थी, उनसे मुकाबला करने के लिए तयार थे सागर ने कहा, उसकी आवाज में साहस था राक्षस मुस्कराई तुम्हारा जादू हमारे प्यार की शक्ति को नहीं तोड़ सकता उसकी आँखें गुसे में चमक रही थी, उसकी चड़ी के एक जटके के साथ राक्षस एक तेज तूफान बुला लाया, जजनी चमक रही और बारिश हो रही थी लेकिन सागर और साची हार नहीं माने, वे साथ में खड़े थे, उनका प्यार उन्हें राक्षस के क्रोज से बचा रहा था जब तूफान चल रहा था, सागर ने साची के हाथ में हाथ दिया, उसका दिल प्यार और दर्टा से भरा था साची मुस्कुराई, उसकी आँखों में आनंद की आंसू थे